इसके लिए हमने छोलो को 8-10 गंटे भी हो लिया है विगो के हमने इसको मिठे सूड़े में उबाल लिया है मिठा सूड़ा डालके एक चमच और आम देल सकते किते नरम हो चुके हैं यह देले टूटर है तो में इस तरह से ही छोले चाहिए उसके बाद में हमने दो टमाटर द प्याज, तीन हरी मिर्ची इन सबको रप्री चोप कर लिया है तो कि हम इसी ग्रेवी बनाएके इधर हमने कालू को बोल कर लिया है आदी कटोरिया में दही चाहिए और कशुरी मेती, दो हरी मिर्ची में साबूर चाहिए, हिम चाहिए, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया हरी मिर्चू, प्याज डालेंगे, टामाटर, इनको डाल के अच्छे से मिलाएंगे, इनको दो मिर्च तक नरम होने तक हम अच्छे से पकाना है, प्यास टामाटर हमारे अच्छे से नरम हो चुके हैं, इसमें हिंग डालेंगे, इनको डाल के हम फिर इसम अच्छे से मिलादेंगे, लसन और अधरक जो हमने पहले लिया था उसको हम मिलादेंगे, इनको अच्छे से मिलाके, और हम तो दो मिंट पकालेंगे इसको, सर्सु का तील गरम हो चुका है, इसमें जीरा डालेंगे, जीरा हमारे अच्छे से चटक गया है, अब इसमें प्यास डालेंगे, और दो हरी मिल्स हम साबूर डालेंगे, उनको दो मिंट तर पकने देंगे, इधर हमने धही में हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, नमक स्वादा नुशार, लेकर अच्छे से मिला लिया है, इस दही को हम कड़ाई के अंदर मिर्ची नी काल लेंगे पहले, इस दही में मिलेवे मसाली को हम कड़ाई के अंदर डालेंगे, वर्षक अच्छे से पकाएंगे, यह हमारे मसाला बहुत अच्छा पक गया है, अब हमने टामाटर प्याज का जो पेस्ट बनाया है, वह इसमें डालेंगे, इसको भी मिलाके अच्छे से दो-त्र मिर्च तक पकाएंगे, यह हमारी ग्रेवी तैयार हो जाएगी, हमारी ग्रेवी बन कर तैयार हो चुकी है, अब इसमें हमने छो छोले लिए हैं वो इसमें डाल दिये हैं, छोलो को अच्छे से मिलाएं और हमने जो एक आलू जो बोल किया था, वो भी इसमें डालना है, उसको मेस करके अच्छे से डालें और इसमें मिला दें, इन सब को हम अच्छे से मिला दिया, अब हम इसमें 2 गलास पानी डालेंगे, इसके बाद हम इसको अच्छे शूबलने के लिए छोड़ देंगे, इसको मिला के हम 5 मिन्ट तक अच्छे शूबा लेंगे, 5 मिन्ट होगे हमारी सब्जी को बलते हुए, अब इसमें कसूरी मिध्र डालेंगे एक चमज गरा मसाला इन सब को डालके हम अच्छे से मिला देंगे घरी मिर्ची भी हमने इसमें डाल दी है हमारे सब जिबन कर तैयार हो चुकी है आम देख सकते हैं कितने चाहिए हैं एक बार जरूर ट्राइ करें धिन्ने बाद कर दो कर दो कर दो